मोदी पड़ाव इलाके में प्रॉपर्टी विवाद में दो गुट आपस में भिड़ गए। मारपीट के दौरान शारिक अंसारी की आंख फोड़ने की कोशिश की गई, वहीं उसके बेटे की बेदम पिटाई की गई। वहीं मारपीट में रीता अंसारी, अमन अंसारी, आर्य बागड़े जख्मी हो गए। शारिक की पत्नी रीता ने जूनी कामठी थाने में शिकायत दर्ज कराई। घायल शारिक को उप जिला अस्पताल में प्राथमिक उपचार के बाद मेयो रवाना किया गया। पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और आरोपियों में एक पूर्व महिला नगर सेविका का भी समावेश है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार बंसोड़ का एक पुराना मकान है। इसकी बिक्री का कारनामा कुछ साल पहले रीता अंसारी के साथ हुआ था। इसके पश्चात मकान मालिक ने अन्य लोगों के साथ सौदा किया। पूर्व नगर सेविका मोहलता मेश्राम से बिक्री का सौदा किया गया था। कब्जे को लेकर पहले रीता और आरोपी के बीच विवाद हुआ था। इसके चलते रीता अंसारी ने दीवानी मामले में अपराध दर्ज किए जाने की 11 जनवरी 2021 को अर्जी लगाई गई। न्यायालय ने 9 अगस्त 2021 को अश्वजीत पुनाजी वासनिक, धीरज आनंद चांदुरकर, श्यामराव मेश्राम, पूर्व नगर सेवक प्रमोद दादा कामड़े और पूर्व महिला नगर सेविका मोहलता दिगंबर मेश्राम के खिलाफ मामला दर्ज करने के आदेश पुलिस को दिए। पुलिस ने मामला दर्ज कर दो आरोपियों सूर्यकांत गुलाबराव महादुले और प्रकाश गुलाबराव महादुले को गिरफ्तार किया। इसी मामले में लाल ओली कामठे निवासी सूर्यकांत गुलाबराव महादुले ने भी पुलिस में शिकायत दी कि आरोपी रीता अंसारी, शारिक अंसारी, अमान अंसारी व उसके भाई ने मिलकर घर के विवाद को लेकर डंडे से मारपीट की और गाड़ी के कांच फोड़े।